C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की गणित की पाठ्य पुस्तक गणित का जादू दो। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय दस। इसका शीर्षक है Ank Jodo, पृष्ठ छिहत्तर से पृष्ठ तिरासी तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय दस, शीर्षक Ank Jodo, पृष्ठ छिहत्तर। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर गुलाबी रंग से इस अध्याय का शीर्षक लिखा गया है, Ank Jodo. इसके बाईं ओर एक खरगोश का चित्र दिखाया गया है, जिसने अपने हाथ में एक कागज़ और पेन पकड़ा हुआ है। कागज़ पर लिखा है दस। और उस खरगोश के ठीक सामने एक हरे रंग का सांप दिखाया गया है। उस सांप की हरे रंग की पूंछ पर एक से लेकर तिरसठ तक अंक लिखे गए हैं। इसके नीचे लिखा है, गेंद उछालो। जानवर जंगल में खेल रहे हैं। बारी-बारी से वे बल्ले पर गेंद उछालते हैं, जब तक कि गेंद गिर न जाए। हर खिलाड़ी को दो बार मौका मिलता है। बुन्नू खरगोश उनके अंक जोड़ता जाता है। क्या तुम जानते हो कि वो कैसे जोड़ता है? इसके नीचे बाईं ओर चित्र के माध्यम से एक कछुआ हाथ में बल्ला पकड़े हुए है और वो बल्ले पर गेंद को उछालता दिखाया गया है। इसके ठीक दाईं ओर बुन्नू खरगोश हाथ में कागज़ और कलम लिए दिखाया गया है। वो कह रहा है, तुमने गेंद बिना गिराए चौदह बार उछाली है। इस पृष्ठ पर नीचे दिखाए गए चित्र में वो कछुआ कह रहा है, अभी मेरी एक और बारी बची है। उसके साथ वाले चित्र में वो कछुआ गेंद को बल्ले पर उछालते हुए दिखाया गया है। बुन्नू उसे ध्यान से देख रहा है। बुन्नू खरगोश कह रहा है, इस बार गेंद सिर्फ़ सात बार उछली है।
इस चित्र के नीचे लिखा है, बुन्नू सांप के खानों में अंक जोड़ता है। चौदह और सात को जोड़ने के लिए बुन्नू चौदह पर खड़ा होता है। वो सात कदम आगे की ओर कूदता है। वो इक्कीस पर पहुँच जाता है। तुम भी इस तरह सांप के खानों में जोड़ सकते हो। पृष्ठ सतहत्तर। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र के ठीक बाईं ओर ऊपर बुन्नू खरगोश को दिखाया गया है और चित्र में अलग-अलग जानवर अपने हाथ में तख्तियाँ लिए हुए दिखाए गए हैं। चित्र में बाईं ओर नीचे एक भूरे रंग के भालू को दिखाया गया है। उसके नीचे लिखा है, तैंतीस जमा ग्यारह बराबर है रिक्त स्थान को भरें। इसी प्रकार चित्र में दाईं ओर नीचे एक कछुआ दिखाया गया है। उसके ऊपर सफ़ेद रंग की पट्टी में लिखा है, चौदह जमा सात बराबर है रिक्त स्थान को भरें। चित्र के बिल्कुल बीच में एक हाथी को दिखाया गया है। उस हाथी की सूंड के साथ में सफ़ेद रंग की पट्टी पर लिखा है, उनचास जमा तेरह बराबर है रिक्त स्थान को भरें। चित्र में दाईं ओर एक शेर को दिखाया गया है। शेर के ऊपर सफ़ेद रंग की पट्टी में लिखा है, उन्नीस जमा पंद्रह बराबर है रिक्त स्थान को भरें। इसी प्रकार इस चित्र में ऊपर भूरे रंग के एक बंदर को दिखाया गया है। उसने अपने हाथ में एक सफ़ेद पट्टी पकड़ी हुई है, जिस पर लिखा है अट्ठारह जमा दस बराबर है रिक्त स्थान को भरें। उस बंदर के ठीक साथ में गुलाबी रंग की लोमड़ी को दिखाया गया है। उसके ठीक सामने एक सफ़ेद रंग की पट्टी दिखाई गई है, जिस पर लिखा है सोलह जमा सात बराबर है रिक्त स्थान को भरें। साथ ही इस चित्र में लाल रंग की एक गेंद को उछलते हुए दिखाया गया है। इस चित्र के नीचे आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। लिखा है, खेल में कौन जीता?
खाली स्थान को भरें। इसके ठीक नीचे लिखा है, खेल में कौन हारा? खाली स्थान को भरें। बुन्नू ने जीतने वाले को केले दिए। इस पृष्ठ पर नीचे एक और चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में बाईं ओर कुछ झोपड़ियाँ दिखाई गई हैं और उनके ठीक सामने एक नदी दिखाई गई है, जिसमें एक बालिका नाव पर सवार दिखाई गई है। वो अपने साथ कुछ फल लेकर जा रही है। साथ ही इस चित्र में दाईं ओर दो टोकरे सेब से भरे हुए दिखाए गए हैं और साथ ही गन्ने भी रखे हुए दिखाए गए हैं। इस चित्र में बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा है, बूझो और बताओ। उसके नीचे लिखा है, प्रभा अपने पड़ोस के गाँव में नानी के यहाँ जा रही है। वो अपने साथ पंद्रह किलोग्राम गन्ना, सात किलोग्राम सेब और आठ किलोग्राम टमाटर ले जाना चाहती है। उसे एक नदी पार करनी है। नाव में वो 25 किलोग्राम तक का भार ले जा सकती है। क्या वो सारा सामान ले जा सकती है? पृष्ठ अठहत्तर। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है। चित्र में बाईं ओर लिखा है, इस बार कंगारू, गोरिल्ला, हिरण, जिराफ और शेर खेलने आए, लेकिन शेर हार गया। उसने गुस्से से कुछ अंक मिटा दिए। मिटे हुए अंकों को दोबारा लिखो। इस बार कौन जीता? रिक्त स्थान को भरें। साथ ही बुन्नू खरगोश खड़ा हुआ दिखाया गया है और बुन्नू खरगोश के साथ दाईं ओर ऊपर गुस्से में शेर को दिखाया गया है। शेर ने जो पट्टी अपने हाथ में पकड़ी हुई है, उस पर लिखा है सोलह जमा खाली स्थान बराबर है इक्कीस। खाली स्थान को भरें। इस चित्र में बाईं ओर नीचे एक जिराफ को दिखाया गया है। उसने रस्सी से बंधी हुई एक पट्टी को अपने मुँह में दबा रखा है, जिस पर लिखा है, खाली स्थान जमा आठ बराबर है बत्तीस। खाली स्थान को भरें। उसके ठीक सामने एक हिरण दिखाया गया है, जिसके सामने पीले रंग की पट्टी पर लिखा है, सोलह जमा तेरह बराबर है खाली स्थान। खाली स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर नीचे एक बंदर को अपने हाथ में पीले रंग की पट्टी पकड़े दिखाया गया है, जिस पर लिखा है खाली स्थान जमा पाँच बराबर है पैंतीस। इसी प्रकार इस पृष्ठ पर दाईं ओर एक कंगारू को दिखाया गया है और सबसे नीचे गुस्से में एक शेर को दिखाया गया है। उसके सामने जो पट्टी है उस पर लिखा है तेईस जमा खाली स्थान बराबर है तीस। इस चित्र में बाईं ओर सबसे नीचे कुछ केले दिखाए गए हैं। पृष्ठ उनासी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा है चित और पट। उसके नीचे लिखा है, क्या तुमने एक रुपए के सिक्के को दोनों तरफ़ से ध्यान से देखा है? किस तरफ़ एक लिखा होता है, चित या पट? इसके ठीक दाईं ओर एक रुपए के सिक्के का चित्र दिखाया गया है। पहले जो चित्र दिखाया गया है उसके नीचे लिखा है चित, और सिक्के के दूसरी तरफ़ जहाँ एक लिखा होता है उसके नीचे लिखा है पट। समीना और सादिक खेल रहे हैं। उनके पास बोर्ड पर एक से निन्यानवे तक संख्याएँ लिखी हैं। हर खिलाड़ी के पास एक बटन है। वे सिक्का उछालते हैं। जब चित आता है, बटन दस कदम आगे की ओर बढ़ा दिया जाता है। जैसे यदि समीना छह पर है तो वो सोलह पर चली जाएगी।
अगर उसका पट आता है, तब वो केवल एक कदम आगे बढ़ेगी। इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग की एक तालिका में एक से लेकर निन्यानवे तक संख्याएँ लिखी गई हैं और सबसे नीचे बाईं ओर हरे रंग के बक्से में लिखा है शुरू और दाईं ओर सबसे ऊपर जो बक्सा है उसमें लिखा है घर। इस तालिका के ऊपर सादिक और समीना दोनों बैठे हुए चित और पट का खेल खेलते दिखाए गए हैं। इसके नीचे लिखा है, अब तुम भी इस खेल को खेलो। जो पहले घर पहुंचेगा वो खेल जीत लेगा। दस कदम आगे बढ़ने का छोटा रास्ता क्या है? पृष्ठ अस्सी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा है, एक बार में दो। चिंटू और मिंटू खरीदारी कर रहे थे। वे कुछ सामान खरीद कर लाए। सामान की कीमत चुकाने के लिए उन्होंने सिक्कों और नोटों का इस्तेमाल किया, पर एक बार में सिर्फ़ दो का ही। इस पृष्ठ पर ऊपर चिंटू और मिंटू को चित्र के माध्यम से दिखाया गया है। उनके ठीक सामने दस रुपए, पचास रुपए और बीस रुपए के नोट के चित्र दिखाए गए हैं। उसी तरह एक रुपया, पाँच रुपया और दो रुपए के सिक्के भी दिखाए गए हैं। नीचे दिखाई गई चीज़ें खरीदने के लिए इनमें से कौन से दो वे ले सकते हैं। वे एक ही तरह का नोट या सिक्का बार-बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पृष्ठ पर नीचे कुछ वस्तुओं के चित्र दिखाए गए हैं। उनके ठीक सामने उनकी कीमत एक टैग पर लिखी हुई दिखाई गई है। बाईं ओर सबसे नीचे एक हरे रंग का कुर्ता दिखाया गया है, जिस पर कीमत के रूप में टैग पर लिखा है साठ रुपए। उसके ऊपर एक बल्ले का चित्र दिखाया गया है, जिस पर टैग के रूप में कीमत लिखी है बीस रुपए।
और इस बल्ले के नीचे दस रुपए लिखा हुआ है। इस पृष्ठ पर ऊपर एक पुस्तक का चित्र दिखाया गया है, जिसके साथ कीमत के टैग पर लिखा है दस रुपए। इसी प्रकार एक फुटबॉल का चित्र है, जिस पर कीमत के टैग पर लिखा है चालीस रुपए। और दाईं ओर नीचे एक गुड़िया का चित्र दिखाया गया है, जिस पर कीमत के टैग पर लिखा है पच्चीस रुपए। पृष्ठ इक्यासी। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है फटाफट जोड़। इस पृष्ठ पर ऊपर दिखाए गए चित्र में एक लड़की कह रही है, वेलू तुम क्या कर रहे हो? उसके ठीक सामने एक ब्लैक बोर्ड पर लिखा है, सात जमा पाँच जमा तीन बराबर है प्रश्न चिन्ह। उसके नीचे एक बालक का चित्र दिखाया गया है। वो कह रहा है, अक्का, इसे जोड़ने में मेरी मदद करो। उसके ठीक नीचे दिखाए गए चित्र में अक्का कह रही है, अरे, इन्हें तो तुम बिना लिखे जोड़ सकते हो। इसके ठीक दाईं ओर दिखाए गए चित्र में अक्का कह रही है, सात से शुरू करो और उसमें पाँच जोड़ो, बारह आ जाएँगे। उसमें तीन और जोड़ो, ये पंद्रह बन गए। इस चित्र में नीचे सफ़ेद रंग की एक पट्टी दिखाई गई है, जिस पर लिखा है सात जमा पाँच जमा तीन बराबर है या बारह जमा तीन बराबर है पंद्रह है। इस चित्र में बाईं ओर नीचे वेलू कह रहा है, मैं पहले सात और तीन को भी जोड़ सकता हूँ, दोनों का जोड़ दस होगा, फिर उसमें पाँच जोड़ूँगा। इस चित्र के ठीक दाईं ओर दिखाए गए चित्र में वेलू कह रहा है, तब सात जमा पाँच जमा तीन बराबर है दस जमा पाँच बराबर है पंद्रह है। इस पृष्ठ पर नीचे बाईं ओर लिखा है, इन्हें करो। पाँच जमा पाँच जमा सात बराबर है, खाली स्थान को भरें।
छह जमा पाँच जमा चार बराबर है, खाली स्थान को भरें। नौ जमा चार जमा एक बराबर है, खाली स्थान को भरें। सात जमा तीन जमा आठ बराबर है, खाली स्थान को भरें। आठ जमा तीन जमा दो बराबर है, खाली स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे सलेटी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को ये जोड़ मन ही मन करने दें। अगर कुछ इसे नहीं कर पा रहे हैं तो उन्हें सांप खेल या सौ खानों वाले चार्ट के प्रयोग करने के लिए प्रेरित करें। अलग-अलग युग्मों के मेल द्वारा शीघ्रतापूर्वक जोड़ने में उनकी मदद कीजिए। पृष्ठ बयासी। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर हरे रंग में एक छिपकली का चित्र दिखाया गया है और उस पर लिखा है, पेटू छिपकली। इसके बाईं ओर नीचे लिखा है, एक छिपकली एक छेद से दूसरे छेद की ओर बढ़ती है। जैसे जैसे वो बढ़ती है, छेद में छिपे हुए कीड़ों को वो खाती है। छिपकली इन्हीं लकीरों पर चल सकती है। इसके दाईं ओर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें शून्य, एक, दो, छह, तीन, पाँच, नौ और आठ इन संख्याओं से चिन्हित कुछ छेद दिखाए गए हैं और एक छिपकली को एक छेद से दूसरे छेद की ओर जाते हुए दिखाया गया है। इसके नीचे लिखा है, चित्र में दिखाए गए छेद से शुरू करते हुए छिपकली तीन छेद तक जाती है और अट्ठारह कीड़े खाती है। छिपकली ने ये रास्ता पकड़ा। आठ जमा एक जमा नौ बराबर है अट्ठारह है। बारह कीड़े खाने के लिए छिपकली कौन सा रास्ता लेगी? रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर है बारह है। बीस कीड़े खाने के लिए छिपकली कौन सा रास्ता लेगी? रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर है बीस। इन रिक्त स्थानों को भरें।
इस बार छिपकली कीड़े खाने के लिए चार छेदों में जाती है। अट्ठारह कीड़े खाने के लिए उसे कौन सा रास्ता लेना पड़ेगा? रिक्त स्थान, जमा रिक्त स्थान, जमा रिक्त स्थान, जमा रिक्त स्थान। बराबर है अट्ठारह। बारह कीड़े खाने के लिए छिपकली कौन सा रास्ता लेगी? रिक्त स्थान, जमा रिक्त स्थान, जमा रिक्त स्थान, जमा रिक्त स्थान। बराबर है बारह। इन रिक्त स्थानों को भरें। इस पृष्ठ पर दाईं ओर एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में छिपकली, मक्खियाँ और मधुमक्खियाँ दिखाई गई हैं। पृष्ठ तिरासी। खेलो खेल। समीना और सादिक अब एक दूसरा खेल दो पासों से खेल रहे हैं। वे अपने अंक जानने के लिए दोनों पासों के अंकों को जोड़ते हैं। तुम भी इस खेल को खेल सकते हो। पासा फेंको और अपने आए अंकों को लिखो। देखो कि तुम में से कौन पहले घर पहुँचता है। समीना पूछ रही है, ये कितने अंक हैं? उसके ठीक सामने दो पासे दिखाए गए हैं। इन दोनों पासों के सबसे ऊपर वाले हिस्से में पहले पासे में छह अंक दिखाए गए हैं, दूसरे पासे में पाँच अंक दिखाए गए हैं। और इसके नीचे एक तालिका दिखाई गई है। तालिका के ऊपर समीना का चित्र है और उसके दाईं ओर सादिक का चित्र है। तालिका के नीचे एक और बच्चा बैठा हुआ दिखाया गया है। तालिका के पहले कॉलम में लिखा है, पहली पारी, दूसरी पारी। तालिका के दूसरे कॉलम में शीर्षक के रूप में लिखा गया है, शुरुआत। उसके ठीक नीचे लिखा गया है, शुरू। और उसके नीचे दूसरे कॉलम में रिक्त स्थान छोड़ा गया है। तालिका के तीसरे कॉलम में सबसे ऊपर शीर्षक के रूप में लिखा गया है, पासे के अंक। उसके ठीक नीचे दो कॉलम में रिक्त स्थान छोड़ा गया है। इन रिक्त स्थानों को भरें।
इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बादामी रंग के एक बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। इस रिकॉर्ड से बच्चे अपनी-अपनी चाल के बारे में जान पाएँगे। उदाहरण के लिए वे देख सकते हैं कि बाएँ कॉलम से एक अंक से शुरू कर वे दाईं ओर के अंकों को जोड़कर दूसरी पारी के लिए आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ पंद्रह अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय दस यहाँ समाप्त हुआ।
वाचक बाबला कोचर। तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्देशन व निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.